बच्चो आज का हमारा विश्य है एविएज और यह आपकी एक्टिविटी बोक है ओके नौ स्टुदेंट ओपन पेश नमबर फाइब अगार विश्य है और टॉपिक गीला पानी वग रहा होता है और अगार विश्य है तो here is a question for you put a tick mark in the correct box to show whether the picture shows something wet or something dry, देखो बच्चो हमें यहाँ पे कुछ पिक्चर दी गई है और उसके नीचे दो बॉक्स दी गई है एक वेट का होगा और ड्राइ का होगा तो हमें वो पिक्चर देखे बताना है कि वो वेट है मतलब गीला है या ड्राइ है something dry मतलब सूखा है ओके, तो लेट स्टार्ट C student यह आपको ना यहाँ पे टोटल 6 पिक्चर दी गई 1, 2, 3, 4, 5, 6 अब हमें यह पिक्चर देखे बताना है कि वेट है कि ड्राइ है सो हमारी फॉस्स पिक्चर क्या है हमारी फॉस्स पिक्चर में क्या बताए है यह रेगिस्तान है मतलब राजस्तान एरिया है यहाँ पे मिट्री और खुला आस्मान यहाँ पे टू ट्री दिख रहे है नारियल के तो तो यह क्या है यह वेट एरिया कि ड्राइ यहाँ पे पानी है आपको कहीं पानी दिख रहा है? NO! वाटर दिख रहा है आपको कहीं? NO! तो यह कौनसा एरिया है? द्राइ ड्राइ नहीं है क्योंकि यहां पे वाटर कहीं भी नहीं है तो हम ड्राइ में TICK करेंगे Tungen T kindstundent ऐ टिक ड्राइ में because this area is a very hot hot and dry area okay अब हमारी next picture इसमें क्या दिख रहा है आपको कि एक बॉल है उसके अमदर बहुत सारे dresses है जिनने हम wash कर रहे हैं तो यह dry है कि wet है tell me student this is a wet because हम यहाँ पर जो dresses है उसे नीच and clean कर रहे हैं उसे धो रहे हैं उसे wash कर रहे हैं okay so यहाँ पर क्या है कपड़े गीले है तो यह dry कैसे होंगे dry means होता है सुखा और wet means होता है गीला तो यहाँ पर क्या है कपड़े गीले है तो हम किस में टिक करेंगे wet में see देखो student, यहां में मैंने वैट में टिकिया, क्योंकि यहां पे कपड़े गीले है, इसलिए यहां पे सब गीला गीला है, तो यहां पे क्या होगा, वैट, ओके, so we take in वैट, अब हमारी next picture क्या भूर रहे है, what is this, यहां पे two girls है, वो क्या कर रहे है, इरिंग्स को अपने कमर प दिख रहे है, rainy season दिख रहे है, no, यहां पे क्या है, वैदर एकदम साफ सुतरा है, थंड भी नहीं है, इन दोनों ने देखो, short dresses भी पहना है, तो वैदर कैसा है, dry है, summer season है, summer season मतलब dry है, तो हम किसमें टिक करेंगे बच्चों, यह dry में, C, C student मैंने इसमें टिक किया, क्यों C student मैंने यह three pictures में आपको बताए कि हमारा weather कैसा है, या dry है, या wet है, या यहां पे क्या चीज़े, wet है और dry है, and that is your homework, okay, this is your homework, so, as this way, we are going to take and learn, what, wet and dry, okay, so, this is your homework, यह आपका homework है, इससे आपको complete करके, आपको identify करना है कि, यहां का weather या चीज़े dry है कि wet है, okay, so, thank you, बच्चों, bye-bye, take care, be safe and stay at home